हेलो एंड वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एविशन इंस्टिटूट एविशन फॉर गवर्नमेंट जॉब्स तो आज हम फिर से आए हैं एक नए करेंट एफेर्स के सेशन के साथ जो की बेस्ट है 14 सेप्टेमबर 2019 के उपर तो इस सेशन में हम देख लेंगे कि 14 सेप् लिए बन सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन का पहला को एस्टिटर तो कौन ओमें क्रिकेटर है जो फस्ट में न्हों है जिनको हैट्रिक किया है जिन्होंने इसका जो करेक्ट एंसर है वो हो जाएगा, option B Megan Shat. Australia के जो first bowler है Megan Sutton उन्होंने इतियास लिखाए कि उन्होंने वो पहला woman cricketer बने है जिनको दो hat-trick मिला है white ball cricket में वो एक right term medium passer है जो कि Australia के लिए खेलते हैं और ये Australian वो पहले Australian woman cricketer भी बने थे जिनको hat-trick मिला था और उनका जो पहला hat-trick था वो उनको मिला था इंडिया के against एक T20 match में The next question is India along with which country will organize a joint military exercise माई 3 2019 India और कौन से country के साथ मिल कर एक joint military exercise करने वाला है जिसका नाम है माई 3 तो इसका जो correct answer है that is option D Thailand India and Thailand ने क्या किया है एक military और military exercise joint military exercise contact करने का फैसला किया है from 16th to 29th September कहाँ पे वो मेगलाय के उम्रोई में foreign training note पे और इस military exercise का नाम दिया गया है माई 3 इससे पहले इन दो country ने ऐसा military exercise conduct किया है last 1 month में इस military exercise में बोला जा रहा है कि 100 Indian and royal Thailand army soldiers participate करने वाले हैं और इस exercise का main aim क्या है कि उन्होंने जो सारा experience gather किया है counter terrorism operation में वो शेयर करना यह exercise में महित्री जो है यह जो महित्री है exercise है यह एक annual event है जो कि हर साल एक साल इंडिया में एक साल Thailand में इसा alternatively conduct किया जाता है और यह शुरू हुआ था 2006 से और इसके related कुछ static का question भी आपको एक static का question आपको बता दे रहे हैं कि क्या वो इंडिया का जो chief of army staff कौन है Chief of army staff कौन है इंडिया का तो उनका नाम है General Bipin Rawat The third question is which country has joined the global AMR and development hub as a new member Consequentry ने जो global AMR and development hub है उसको new member के तौर पे join किया है तो इसका जो correct answer है that is option है इंडिया इंडिया ने जो global antimicrobial resistance research and development hub है उसका new member के तौर पे join किया है AMR क्या है यह ability है यह microbe का ability है जो की medication का जो effect है इसको रोकता है और जो microbe को successfully treat भी करता है India इसका member बना है इस साल से यह member किसलिए बना है कि इंडिया भी इसकी तरह क्या करेगा इसका member बनके की drug related जो infections होता है या drug related जो problem होता है इसके उपर काम करेगा और इसको सुधारने की कोशिस करेगा और यह जो hub है यह decision making में help करता है और बहुत helpful होता है तो इसके related कुछ static का question आपको बता देते हैं कि जो Global AMR और Research Development Hub लॉंच किया गया था वो लॉंच हुआ था 2018 में चलिए देख लेते हैं, next question क्या है, the next question is, which country has opened Southeast Asia's largest solar power farm कौन से country ने Southeast Asia का जो largest solar power farm है वो open किया है, तो इसका जो correct answer है, that is option D, Vietnam भी एतनम ने क्या किया है, Southeast Asia का जो largest solar power farm है, उसका inaugurate किया है, बोला जाड़ा है कि यह जो solar power farm है, यहाँ पे 688 million kilowatt electricity produce होगा, और यह solar power farm बनाया गया है कि भी एतनम के तानी प्रोविंस में, जो की 540 hectare जमीन की उपर बनाया गया है, और बनाया है जो दाव तिंग रिजर्वर है, जो की largest artificial lake है भी एतनम के उसके उपर बनाया गया है, और बोला जा रहा है कि country का जो total solar power है, उसका 10% इस solar farm से supply होगा जो की 3,20,000 homes में supply होगा, अप्रोक्समेटली, और और इट विल अलसो प्रिवेंट अप्रेज़न अप्रवेंट गया है, वो कौन से देश का प्राम मिनिस्टर रहे चुके है, तो इसका जो correct answer है, that is, अप्शन डी टोंगा climate change campaigner of the south pacific and prime minister of tonga अकली सी पुहीबा पास्ट आवे तो climate change के जो campaigner थे और जो south pacific के टोंगा के prime minister थे अकली सी पुहीबा उनका recently देहान दो गया है वो long time से एक pro democracy campaigner थे और एक leader थे जो कि climate change के एक जो fight हो रहा था उसके leader थे उनको 2013 में defender of democracy award मिला था और वो award मिला था by the parliamentarians for global action वो first pacific islander बने थे जिनको ये prize मिला था The next question is the DRDO has handed over the second airborne warning plane Netra to whom? DRDO ने जो second airborne warning plane है जिसका नाम दिया गया है Netra किसको handover किया है? तो इसका जो correct answer है that is option है IAF Indian Air Force The defense research development organization DRDO DRDO जिसका full form है defense research development organization उन्होंने क्या किया है? एक second airborne warning plane जिसका नाम दिया गया है Netra वो Indian Air Force को handover किया है ये Netra जो कि एक airborne early warning control aircraft है ये किस काम में आएगा? ये जो incoming ballistic missile है इसके जो threat है ये detect करने में बहुत useful होने जा रहा है और जो C surface target है इसको भी ये detect कर सकता है winding दे सकता है, track कर सकता है और identify भी कर सकता है बहुत सारे targets को जो World University Rankings 2020 का वो कौनसी उनिवर्सिटी ने रिलीस किया है तो इसका जो correct answer है, that is option ही, times higher education World University Rankings 2020 जो time higher education है United Kingdom के, United Kingdom के उन्होंने publish किया है और इसमें देखा गया है कि Indian Institute of Technology, Ropar और Indian Institute of Science, Bengal और इन दोनों को जो 56 Indian Institute है, उसमें से number one में रखा गया है और यह जो ranking है, इसमें almost 1400 universities included है across to 92 countries As per the World University Rankings 2020, rank one में है Oxford University जो की fourth time in a row, लगातर चार सल से Oxford University को rank one मिलता जारा है और second places में है, the California Institute of Technology and third places में है, the University of Cambridge देख लेते हैं आज के session का next question क्या है The next question is, which private sector bank chief becomes IBA committee member कौन से private sector bank के chief को IBA committee member बनाया गया है तो इसका जो correct answer है, that is option है, करनाटक bank करनाटक bank के जो managing director and chief executive है, महाबाले sir MS उनको Indian banks association के managing committee में include किया गया है He was elected unopposed from the private sector members banks category और इससे related एक static का question आपको बता दे रहे हैं, कि Indian banks association के chairman कौन है Chairman का नाह में सुनिल महता The next question is, make in India train Pulatisi Express tie up between which two country Make in India का जो train है Pulatisi Express वो कौन से country के बीच में tie up किया गया है तो इसका जो correct answer है, that is option है India and Sri Lanka The tie up between India and Sri Lanka received a boost when a newly make in India train Pulatisi Express rake was flagged off from Colombo Fort railway station Colombo Fort railway station से इस train को flagged off किया गया है, start किया गया है जिसका नाम दिया गया है Pulatisi Express और यह make in India का एक step है, यह जो train का जो rake है वो कहाँ पर manufacture किया गया है manufacture किया गया है Chennai के Integral Coach Factory में और यह जो train है, यह fully air conditioned chair car है The last question is, which country has owned the best video award in the UNWTO Tourism Video Competition 2019 जो UNWTO Tourism Video Competition हुआ था 2019 में वहाँ पे कौन से country ने best video award मिला है तो इसका जो correct answer है, that is option C, India इंडिया का जो एक short film था, Yogi of the Race Track उसको best video award मिला है Asia and Pacific Region के लिए जो UNWTO Tourism Video Competition था Yogi of the Race Track is a short promotional film on yoga, जिसको produce किया था किसने Union Ministry of Tourism ने और यह competition का जो result था वो कब announce किया गया, जो 23rd General Assembly हुआ था UNWTO का जो की रशिया के St. Petersburg में हुआ था, भहाँ पे इस competition का result आनाउन्स किया गया आज का जो session था, वो यहीं पे खतम होता है, उम्मीदे यह session आप लोगों के लिए helpful होगा अगर यह session आप लोगों के लिए helpful बन रहा है, तो इस video को एक like कर देना और अपने दोस्तों में share भी जरूर करना और अगर अब हमारे चैनल में नए हैं, तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना, चैनल का नाम है Abition Institute, तो फिर मिलेंगे किसी और दिन किसी एक नए current affairs के session के साथ तब तक के लिए thank you and have a good day